नमस्कार दोस्तों दा पोलिटिकल वेब में आप सभी का स्वागत है मिलडा मेश वर्तिवारी और आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं भारत द्वारा उठाए गए एक क्रांती कारी कदम के बारे में जिसके अंतरकत भारती सरकार ने पाकिस्तान के 20 यूटूब चैन को और दो वेबसाइडों को बैन कर दिया है IT रूल के अंतरकत क्योंकि आप जानते हैं कि हमारी दिन चर्या में सोशल मीडिया का यूज इतना बढ़ गया है कि हम अपनी पूरी जिंदिगी उसी पर निर्भर अब रहने वाले हैं और रहने भी लगे हैं चाहे हमें किसी की लेनी हो या कोई फॉर्म भरना हो या देश विदेश की न्यूज गेन करनी हो तो हमें सोशल मीडिया पर एक्टिव रहना पड़ता है यहां तक कि शॉपिंग से लेकर परसनल चैट तक हमें सभी में सोशल मीडिया का यूज करना पड़ता है लेकिन कुछ कंट्री ऐसे भी और दो वेबसाइड द्वारा जिनकी संख्या बढ़कर अब तीन हो चुकी है तीन वेबसाइड द्वारा उन्होंने भारत विरोधी प्रचार इतना फैलाया उन्होंने इतनी गलत नीवस फैलाई कि भारत सरकार को ये स्टैप लेना पड़ा और उसके 20 चनुस लेकर 3 और ये जो डिसीजन लिया गया है ये लिया गया है आईटी रूल 2021 के अंतरकत तो अभी रिसेंटली में भारते सरकार के मंतराले ने जानकारी दी उन्होंने इसमें बताया कि इंडियन इंफोर्मेशन टेकनोलोजी को सिक्योर करने के लिए इंडियन गवर्मेंट ने अमेर पाकिस्तान से हो रहा था और पाकिस्तान द्वारा इसको मिस्यूस करा जा रहा था भारत के खिलाफ और ये सब हो रहा था भारत के पांच राजों में होने वाले चुनाव को देखते हुए इसलिए भारतिय सरकार ने सत कदम लेते हुए इन चैनलों पर कारवाई करी भारत जानकारियों का network पाकिस्टान के यूटूब चैनल द्वारा और उनकी website द्वारा चलाए जा रहा है जिसमें पाकिस्टान के 20 यूटूब चैनल और 3 वेबसाइड सम्मिली थे हैं अगर मैं मेजर यूटूब चनल की बात करूँ तो उसका नाम है नया पाकिस्तान ग्रूप इसने तो हदी करती है मतलब इनके पास अब रीबुक का शूस खरीदने के पैसे नहीं है तो इन्होंने रीबुक के नाम से ही भारत का विरोध करना स्टार्ट कर दिया है इसलिए भ पाकिस्तान के 20 यूटूब चैनल और 3 वेबसाइटों को बैन कर दिया है पूरी तरह से ब्लोक कर दिया है अगर मैं बात करूँ के कौन-कौन से यूटूब चैनल थे जो पाकिस्तान द्वारा संचालित के जारते भारत विरोधी प्रचार के लिए तो उन में सबसे पहले पाकिस्तान गलोबल और पाकिस्तान गलोबल जुनायद हलीम उफिशल तयब हनीव जैन अली ओफिशल मौसीन राजपूत ओफिशल सदफ दुरानी मैन इम्रान एहमद नजम उलहसन और बाजवा इसमें टोटल 23 मेंशन करे गए हैं जिसमें से 20 यूटूब चैनल है और 3 प पाकिस्तान दौरस संचालित होने वाली वेबसाइड है जिन पर भारत विरोधी प्रचार किया जारा था गलत information प्रोवैड कर जारी थी लोगों को जिससे पुरी जनता का ध्यान पाकिस्तान में होने वाले विवस्ता से हटा कर भारत की और उनका ध्यान आकर्षित करा रिसेंटली में अभी वो वल्ड बेंक के पास भी गया था लोन लेने के लिए और उससे पहले उसने अपना हाथ फिलाय था गल्फ कंट्री की और तो पाकिस्तान की अर्थिवेस्था तो यहाँ पर पूरी तरह चर्मरा गई है अब उसे समझ में तो आ नहीं रहा है कि वो आप देख सकते हैं कि इन चैनलों पर भारत विरोधी कितनी गलत न्यूज का मिस इनफोर्मिशन किया जा रहा था और पाकिस्तान की जनता से लेके पूरे वल्ड में कितना ब्रहम फैलाए जा रहा था भारत के खिलाफ इन न्यूज को देखकर इन पिक को देखकर आप जाहिन